दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से आज के मुख्य समाचार देश दुनिया की 10 बड़ी मुख्य समाचार की इस वीडियो में, जहां आपको मिलने वाली हैं 10 बड़ी खबरें सिर्फ 10 मिनट में। इसीलिए पहले ही आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को भी ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए। तो दरअसल आज की सबसे पहली बड़ी खबर, देश के गरीबों, मजदूरों, श्रमिकों एवं महिलाओं को सरकार ने दिया बड़ा तोहफा। अब घर बनवाने के लिए सरकार एडवांस में डालने वाली है ढाई लाख रुपए। अगर आपका भी देश के किसी भी बैंक में खाता है और अपना पक्का मकान बनवाना चाहते हैं तो सरकार की तरफ से ढाई लाख रुपए अब एडवांस में हर एक गरीब को उसका घर बनवाने के लिए देने का फैसला हो चुका है। अगर आपका भी बैंकों में खाता है, साथ ही यह दो जरूरी कागजात हैं, तो बने रहिएगा अंतिम तक, कैसे ये पैसे लेने हैं पूरी जानकारी जानेंगे। वहीं महिलाओं के लिए निकली बम्पर भर्तियां, तिरपन हजार से अधिक पदों पर निकलने वाली हैं सरकारी नौकरी, तुरंत करवा लीजिए आवेदन। आपको बता दें, अगर आप भी सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हैं तो आखिरकार कहां-कहां भर्तियां निकलेंगी पूरी जानकारी जानने वाले हैं। साथ ही साथ पाँच सौ रुपये में रसोई गैस सिलेंडर और फ्री बिजली समेत मोदी सरकार ने शुरू कर दी हैं यह तीन नई योजनाएं, उठा लीजिए तुरंत फायदा। दोस्तों रजिस्ट्रेशन करवाते ही महज आपको पाँच सौ रुपये में रसोई गैस सिलेंडर और फ्री बिजली के साथ साथ पच्चीस लाख रुपए तक का फ्री इलाज मिल रहा है। इसके अलावा तीन नई योजनाओं की भी शुरुआत हुई है। तो कहां पर रजिस्ट्रेशन करवाना है, कौन-कौन सी यह योजनाएं हैं, कहां के लोगों को मिलेंगी, ताज़ा जानकारी योजना के लाभ लेने के लिए जानकारी को अंतिम तक देखते रहिएगा। इसके अलावा अगली बड़ी खबर, व्हाट्सएप चलाते हैं तो सतर्क हो जाएं, तेजी से बढ़ रहा है ये एक नए प्रकार का फ्रॉड, हो सकते हैं आप भी कंगाल। दोस्तों सरकार की नींद अब टूटी है। अगर आप भी व्हाट्सएप इस्तेमाल कर रहे हैं तो देश में एक नए प्रकार का फर्जीवाड़ा बढ़ रहा है। अगर आप भी यह गलती कर देते हैं व्हाट्सएप चलाते समय तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। सरकार की भी तरफ से अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो अगर आप व्हाट्सएप चलाते हैं, कौन सी यह बड़ी गलती आपको करने से बचना है जानना चाहते हैं तो बने रहिए अंतिम तक। इसके अलावा पंद्रह साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ी चलाने वाले हो जाएं सावधान। इस राज्य में सरकार ने नया नियम किया लागू, इस तारीख से बंद हो जाएंगी पुरानी गाड़ियां। आपके भी घरों में कोई पुरानी गाड़ी है तो सतर्क हो जाएं, कहां कहां पर आखिरकार यह नियम लगेगा। सरकार की तरफ से एक बड़ा ऐलान किया गया है, जानने के लिए अंतिम तक बने रहिएगा। वहीं अब आपको एक एक स्मार्टफोन मिलने वाला है बिल्कुल मुफ्त। यहाँ की सरकार ने दिया बड़ा तोहफा। अगर आपके पास भी अपना खुद का मोबाइल फ़ोन नहीं है, स्मार्टफोन नहीं है, तो सरकार की ओर से इस बार आपको एक स्मार्टफोन बिल्कुल मुफ्त देने का फैसला हो चुका है। कैसे लेना है और कहाँ के लोगों को दिया जाएगा, फ्री मोबाइल फ़ोन लेने को लेकर एक नई योजना की शुरुआत हुई है, पूरी जानकारी मिलेगी। अगली बड़ी खबर, किसानों का कर्ज होगा माफ, शुरू हुई है माफी योजना। जी हाँ दोस्तों, 2023 की ब्याज माफी योजना की शुरुआत हो चुकी है। आपका भी अगर कर्ज काफ़ी ज़्यादा बकाया चल रहा है तो सरकार की तरफ से आपके कर्ज को माफ़ करने का ऐलान हो चुका है। इसकी भी जानकारी देंगे। ताज़ा समाचार निकल कर आ रहा है, किस प्रकार से लाभ उठाना है। वहीं जल्द निपटा लें बैंकों से जुड़े जरूरी कामकाज, क्योंकि आने वाले चौदह दिनों तक बैंक होने जा रहे हैं बंद। भाइयों और बहनों, बैंकों से जुड़ा हुआ एक बड़ी खबर आ रही है। बैंक संबंधित कोई भी कामकाज आपका रहने वाला है तो आने वाले चौदह दिनों तक बैंकों में छुट्टियाँ रहने वाली हैं। कहाँ कहाँ किस किस दिन बैंक बंद रहेगी और क्या कारण है, पूरी अपडेट इस वीडियो में बताई गई है। इसके अलावा बिजली बिल उपभोक्ताओं को लगेगा बड़ा झटका, हर महीने अब देना होगा ज़्यादा बिजली का बिल। जी हाँ, बिजली कंपनियों की ओर से बिजली के दरों में इजाफा हो चुका है, तो कितने रुपए अब आपको ज़्यादा बिजली का बिल चुकाना होगा इसकी भी जानकारी जानेंगे। साथ ही साथ अभी अभी हो चुकी है एक बड़ी घटना, देश के इस राज्य से निकल कर आई बड़ी खबर, सुनते ही चौंक जाएंगे आप। तो दोस्तों, एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, इस वक्त की ताज़ा जानकारी आ रही है, इसकी भी जानकारी देंगे क्या पूरी बड़ी हादसा हो चुका है। बने रहिएगा अंतिम तक। मुख्य समाचार सुबह से लेकर शाम तक की ताज़ी बड़ी खबरें मजदूर भाई, श्रमिक, गरीब, किसान के साथ साथ हर एक छात्र, युवा एवं महिलाओं के लिए निकल कर आ रही है। अगर आप स्कूल जाने वाले बच्चे हैं तो आपके लिए भी कई बड़ी खबरें हैं। पेट्रोल, डीजल, सोना, चांदी, रसोई gas cylinder, Aadhaar card, voter card पर भी कई बड़ी अपडेट्स आ रही हैं। तो चलिए हर एक बड़ी खबर की जानकारी लेते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर बेल की घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। वीडियो को लाइक करके शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो दरअसल आज की सबसे पहली बड़ी खबर, अब सरकार किसानों को देगी दो बोरी यूरिया खाद और डीएपी की बोरी बिल्कुल मुफ्त। यहाँ जाने कैसे उठा सकते हैं लाभ। अगर आप भी किसान हैं, खेतीबाड़ी करते हैं तो अब आपको यूरिया खाद और डीएपी की दो दो बोरियां बिल्कुल फ्री में सरकार देने वाली है। जी हाँ भाइयों और बहनों, आपको बता दें वर्तमान में यूरिया खाद सिर्फ सेवा सहकारी संस्थान सोसाइटी के पास ही आ रहा है, लेकिन ये भी पर्याप्त नहीं है। ऐसे में जिन किसानों का मजबूरी का कारण बना हुआ है उनको सरकार की तरफ से दो बोरी यूरिया और डीएपी खाद बिल्कुल फ्री में दी जाएगी। सरकार के द्वारा किसानों को दो बोरी यूरिया जो दिए जाने का ऐलान हुआ है, ये आप नज़दीकी ब्लॉक से जाकर ले भी सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको आधार कार्ड ले जाना होगा, आपके खेत की रसीद भी ले जानी होगी, तभी यह फ़ायदा मिल पाएगा। वहीं अगली बड़ी खबर, मजदूरों को अब बसों में मुफ्त में यात्रा करने का मिलेगा तोहफा, नहीं देना होगा किराया। दोस्तों, सरकार ने मजदूरों को फ्री में बसों में सफ़र करने को लेकर एक नई योजना की शुरुआत कर दी है। जी हाँ, मजदूर भाइयों की परेशानियों को देखते हुए अब मजदूर भी बसों में मुफ्त में सफ़र कर सकते हैं। दरअसल दिल्ली से केजरीवाल सरकार की तरफ से बड़ी खबर आ रही है। दिल्ली में जल्द ही निर्माण कार्यों से जुड़े श्रमिकों के अलावा इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर और कारपेंटर समेत अन्य को भी अब मुफ्त में बस पास की सुविधा मिलने वाली है। दिल्ली सरकार सिर्फ निर्माण श्रमिकों के लिए चल रहे मुफ्त बस पास योजना का दायरा बढ़ाने का ऐलान कर चुकी है। यानी कि अब अगर आप यहाँ पर मजदूर, श्रमिक, कामगार हैं या फिर इलेक्ट्रीशियन हैं, प्लम्बर हैं, कारपेंटर हैं, कोई भी आप यहाँ पर काम करते हैं दिल्ली में रहकर, तो अब आपको फ्री में बस में सफ़र करने का मौका मिलेगा।
इसके अलावा अगली बड़ी खबर, सरकार ने गरीबों को दिया बड़ा तोहफा, पक्का मकान बनवाने के लिए अब सरकार खाते में एडवांस में डालेगी पैसे। जी हाँ, आपको बता दें अब गरीबों को पक्का मकान बनवाने के लिए सरकार की तरफ से एडवांस में ढाई लाख रुपए देने का फैसला हो चुका है। दरअसल आपको बता दें, आप भी अपना कच्चे मकान को तोड़वाकर पक्का मकान बनवाने का सपना देख रहे हैं, पैसों की किल्लत है, तो अब सरकार ने आपके लिए एक बड़ा फैसला ले लिया है। नया ऐलान हुआ है, पक्के मकान बनवाने वालों को एडवांस में सरकार की ओर से दो लाख पचास हज़ार रुपये मिलने वाले हैं, जिससे आप अपने घर का सपना पूरा करवा सकते हैं। देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी की तरफ से इस बार के बजट एक फरवरी 2023 को पेश किए जाने के बाद ये बड़ा फैसला लिया है। तो आपने अभी तक अपना आवेदन नहीं करवाया है तो आवेदन करवाकर पीएम आवास योजना के अंतर्गत इसका लाभ उठा सकते हैं। वहीं अगली बड़ी खबर, किसानों का अब कर्ज होगा माफ, ब्याज माफी योजना का हुआ ऐलान। जी हां, आपका भी अगर कर्ज कई दिनों का बकाया चल रहा है दोस्तों, तो मध्य प्रदेश के जबलपुर से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जी हां, बता दीजिए कि प्रदेश सरकार द्वारा प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों के डिफॉल्टर कृषकों पर बकाया फसल ऋणों के माफ करने का ऐलान हो चुका है। आपको बता दें, मुख्यमंत्री कृषक ब्याज माफी योजना 2023 के तहत सरकार का बड़ा ऐलान हो चुका है, जिसके अंतर्गत ऐसे किसान करीबन ग्यारह हजार बताए जा रहे हैं जिनका सरकार अब यहाँ पर ब्याज माफ़ करेगी। आपका भी अगर कर्ज यहाँ पर बकाया है और उस पर ब्याज काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है तो अब आपको ब्याज माफ़ी योजना का फ़ायदा मिलेगा और आपका कर्ज माफ़ हो जाएगा। इसके अलावा अगली बड़ी अपडेट, पंद्रह साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों पर जल्द लगने वाला है बैन, इस राज्य में नया नियम हुआ लागू। जी हां, बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए बिहार सरकार की तरफ से बड़ा फैसला लिया गया है। दरअसल बता दी जाए कि बिहार के दो जिले गया और मुजफ्फरपुर स्मार्ट सिटी में पंद्रह साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। दरअसल आपको बता दी जाए कि ऐसी गाड़ियां जो व्यावसायिक वाहन हैं, यानी कि यहाँ पर कमर्शियल वाहन है, अब ऐसे वाहनों पर सरकार रोक लगाएगी अगर वो पंद्रह साल से ज़्यादा पुराने होते हैं। तो बता दिया जाए कि मुख्यमंत्री नीतीश सरकार की तरफ से कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है। इसमें यहाँ पर तीन पहिया, tempo, three wheeler, bus, truck जैसे वाहन भी शामिल हैं। इसके अलावा अगली बड़ी खबर, बिजली बिल उपभोक्ताओं को लगा बड़ा झटका, बिजली का बिल अब होने जा रहा है महंगा। आपको बता दें, अगर आप उत्तराखंड में रहते हैं तो अब आपको बिजली का झटका लगने वाला है, क्योंकि अब आपको बिजली का बिल ज़्यादा चुकाना होगा। आपको बता दें, हर महीने बिजली के बिलों में यूपीपीसीएल की तरफ से बाजार से बिजली खरीदकर उपभोक्ताओं को यहाँ पर सप्लाई की जा रही है। ऐसे में खबर आ रही है कि उत्तराखंड में बिजली बिल उपभोक्ताओं को अब हर महीने बढ़कर सरचार्ज देना होगा। आपके घरों में जो अभी तक बिजली आती थी उस पर यहाँ पर सरचार्ज पहले कम लगता था, लेकिन अब हर महीने दस फीसदी आपको बढ़कर सरचार्ज चुकाना होगा। ये बड़ा नियम उत्तराखंड में लग चुका है।
साथ ही अगली बड़ी खबर, बैंकों पर बड़ा अपडेट, जल्द निपटा लें ज़रूरी काम, क्योंकि 14 से 28 मई तक बैंक होने जा रहे हैं बंद। दोस्तों, आपको बता दिया जाए कि सभी बैंक के यूजर्स के लिए खबर आ रही है कि आपका बैंकों से जुड़ा कोई अपडेट है, कोई ज़रूरी कामकाज है, तो आपको बता दिया जाए कि 14 मई से लेकर 28 मई के बीच में 8 दिनों तक बैंकों में अवकाश रहने वाला है। इसमें कुछ क्षेत्रीय त्यौहार, कुछ क्षेत्र विशेष को लेकर कुछ ऐसी छुट्टियां बैंकों में रहने वाली हैं जिसके बाद में आपका बैंक का कामकाज लटक भी सकता है। 14 मई को रविवार, 16 मई को स्टेट डे गंगटोक में रहने वाला है। चौथा शनिवार भी इस बार 20 मई को पड़ रहा है। इसके अलावा 21, 22 और 24, 27, 28 को बैंकों में छुट्टी रहेगी।